साल 1992 में आई फिल्म खुदा गवा फिल्म में अमिता बच्चन और सिरीदेवी की जोड़ी को शांदार अंदाज में पेश किया गया था फिल्म खुदा गवा को लेकर एक किस्सा है बताया जाता है कि अमिता बच्चन की खुदा गवा की कास्टिंग चल रही थी अमिता बच्चन पूरी सिद्ध से चाहते थे कि सिरी देवी उनके साथ फिल्म में नजर आए लेकिन सिरी देवी उनके साथ काम नहीं करना चाहती थी सिरी देवी का मानना था कि अमिता बच्चन इतने बड़े स्टार हैं कि उनके सामने किसी और के लिए फिल्म में करने के लिए कुछ नहीं होता और दूसरी वज़े ये थी कि सिरी देवी कभी अपने रोल को दोराना नहीं चाहती थी इसलिए उन्होंने दूसरे अभिनेताओं के साथ भी काम करने से मना कर दिया था जिसमें अमिता बच्चन भी शामिल थे ऐसे में अमिता बच्चन ने सिरी देवी को फिल्म में हा करवाने के लिए एक प्यारी सी ट्रिक अपनाई थी अमिताब बच्चन ने जहां सिरीदेवी सूटिंग कर रही थी वहाँ गुलाबों से भरा एक ट्रक भिजवा दिया था वो ट्रक फूलों को सिरीदेवी के पास गिरा कर चला गया सिरीदेवी को अमिताब का ये अंदाज पसंद आया और वो खुदागवा में काम करने के लिए राजी हो गई थी सिरीदेवी ने इसके बाद फिल्म के लिए हाँ तो कहती थी लेकिन एक सर्थ रखी थी कि फिल्म में वो मा और बेटी का डबल रोल खुद ही करेंगी खुदागवा को बोक्स ओफिस पर भी जबरदस्त काम्याबी मिले थी